अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। TallyPrime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे TallyPrime में लेजर बनाते समय सही ग्रुप का निर्णय List of Accounts की सहायता से कैसे करें। इसके पहले वाली दो वीडियोस में हमने आपको बताया TallyPrime में कंपनी बनाना और उन्हें ऑल्टर तथा डिलीट करना। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं List of Accounts के बारे में, साथ ही ये भी बताएंगे कि Tally में हमें लेजर बनाने और ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने में इससे किस प्रकार से सहायता मिलती है। यहाँ हम आपको सिर्फ इसे समझा रहे हैं, आगे आने वाली वीडियोस में इसका अच्छे से उपयोग करके बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता दें कि शुरुआत की हमारी बेसिक लेवल की जिन 10 वीडियोस में हमने आपको मैन्युअल अकाउंटिंग के बारे में बताया था, उनमें दी गई पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में काम आएगी और यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले उनको देख लें। मैन्युअल अकाउंटिंग की प्रोसेस समझाने के दौरान हमने आपको जर्नल क्या है ये बताया था। मैन्युअल अकाउंटिंग में जर्नल में सभी एंट्रीज एक ही स्थान पर एक के बाद एक कर दी जाती हैं, जबकि Tally ने जर्नल एंट्रीज करने के लिए अलग अलग टाइप के वाउचर्स बना दिए हैं। जैसे यदि आपने कोई माल बेचा है तो उसके लिए सेल्स वाउचर, यदि किसी को कोई भुगतान किया है तो उसके लिए पेमेंट वाउचर, इस तरह के कई वाउचर्स बनाए हैं जिन्हें हम आगे समझेंगे। इन वाउचर्स की सहायता से आप Tally में अपने ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि मैन्युअल अकाउंटिंग में जो काम जर्नल में होता है, Tally में वो काम वाउचर्स की सहायता से होता है। मैन्युअल अकाउंटिंग की प्रोसेस में हमने ये भी देखा था कि जर्नल में ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने के बाद खाते बनाए जाते हैं और जर्नल में रिकॉर्ड किए गए ट्रांजैक्शंस की पोस्टिंग उन खातों में की जाती है। किंतु Tally में ऐसा नहीं होता है। इसमें पहले खाते यानी लेजर्स बनाए जाते हैं और फिर जैसे ही हम वाउचर में ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते हैं, संबंधित लेजर में उसकी पोस्टिंग अपने आप हो जाती है। मैन्युअल अकाउंटिंग की प्रोसेस के अंतर्गत ही हमने आपको ट्रायल बैलेंस बनाना बताया था और उसमें एक जैसे खातों को छांटकर किसी एक ग्रुप में रखना भी बताया था। Tally ने इस काम को भी आसान कर दिया है। अब हमें खातों को छांटकर किसी ग्रुप में नहीं रखना होता, बल्कि Tally ने पहले से ही हमें कई ग्रुप बनाकर दे दिए हैं। हमें सिर्फ उनके अंतर्गत खाते खोलना होते हैं। अब सवाल ये है कि हमें ये कैसे मालूम होगा कि कौन सा खाता किस ग्रुप में खोलना है। इसके लिए हमने आपको पहले की वीडियोस में बहुत सारी परिभाषाएं बताई हैं, उनके आधार पर आप ये निर्णय कर सकते हैं। और फिर भी यदि आपको दिक्कत आ रही है तो हमने एक चार्ट बनाया है जिसका शीर्षक है List of Accounts. आप इसकी सहायता ले सकते हैं।
List of accounts से आशय व्यवसाय में उपयोग होने वाले खातों की लिस्ट से है। जैसा कि आप इस चार्ट में देख रहे हैं, इसमें सबसे पहले कॉलम में नेचर ऑफ अकाउंट है, उसके बाद ग्रुप और सब ग्रुप हैं और आखिरी कॉलम में खातों के नाम या उनके विवरण हैं जो इन ग्रुप या सब ग्रुप के अंतर्गत खोले जाना है। इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं। आपको असेट्स की परिभाषा याद होगी, उसमें हमने बताया था कि असेट्स दो प्रकार की हो सकती हैं, फिक्स्ड असेट्स और करंट असेट्स। अब यहाँ चार्ट में देखिए, ये दोनों दिखाई पड़ रहे हैं और साथ ही Tally ने असेट्स में कुछ ग्रुप और बना दिए हैं, वे भी यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं। अब जैसे ही राइट साइड में आगे बढ़ेंगे, देखिए Tally ने हमारी सुविधा के लिए करंट असेट्स के अंतर्गत भी कुछ सब ग्रुप्स बना दिए हैं। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है कि इन सब ग्रुप्स और ग्रुप्स के अंतर्गत किस प्रकार के या कौन से खाते आएंगे। इस चार्ट को आप इस तरह भी देख सकते हैं कि सबसे पहले आपकी आवश्यकता क्या है, वो name of accounts which is covered under these groups में देखें तो आपको यह स्पष्ट होगा कि हमें किस टाइप के लेजर की जरूरत है। उसके बाद फिर लेफ्ट साइड में बढ़ें और देखें कि ये लेजर किस ग्रुप या सब ग्रुप के अंतर्गत बनाना है। चलिए इसे अच्छे से समझने के लिए कुछ उदाहरण देख लेते हैं। देखिए, proprietors capital account, partners capital account, share capital account, drawing account आदि के खाते कैपिटल अकाउंट ग्रुप में बनेंगे। जिन भी व्यापारियों से आप उधार माल खरीदते हैं उन सभी के खाते सन्ड्री क्रेडिटर्स सब ग्रुप में बनेंगे। आपके जितने भी बैंकों में सेविंग या करंट अकाउंट होंगे वे सभी बैंक अकाउंट्स सब ग्रुप में बनेंगे। सभी स्थायी संपत्तियों जैसे बिल्डिंग, फर्नीचर, कंप्यूटर्स, मोबाइल इत्यादि के खाते फिक्स्ड असेट्स ग्रुप में बनेंगे। हमारे सभी सेल्स अकाउंट सेल्स अकाउंट्स group में बनेंगे। यहाँ आपको एक कंफ्यूजन हो रहा होगा कि खाते का नाम भी सेल्स अकाउंट और ग्रुप का नाम भी सेल्स अकाउंट्स, तो क्या ये सही है? जी हाँ, सही है। इसे समझ लेते हैं। मान लीजिए हमारा बड़ा व्यापार है जिसमें हम इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स, फर्नीचर और क्लोथ्स रखते हैं और हम इन सभी का हिसाब अलग अलग देखना चाहते हैं, तो हमारे सेल्स अकाउंट के नाम इस तरह हो सकते हैं: electronic sales account, furniture sales account और क्लोथ्स सेल्स अकाउंट। पर ये सभी खाते सेल्स अकाउंट्स ग्रुप के अंतर्गत ही बनेंगे। हमारा व्यापार छोटा है, इसलिए हम इस तरह के अलग अलग खाते ना खोलकर एक ही खाता सेल्स अकाउंट के नाम से बना रहे हैं, जो कि सेल्स अकाउंट ग्रुप के अंतर्गत बनेगा।
हमारा ये चार्ट बनाने का उद्देश्य मात्र आपको ये समझाने का प्रयास है कि किस टाइप के खाते किस ग्रुप या सब ग्रुप के अंदर खोले जाते हैं। इनमें आप अपनी आवश्यकता अनुसार परिवर्तन भी कर सकते हैं। अब यहाँ हमने टाइप ऑफ अकाउंट का कॉलम और जोड़ दिया है, जिसमें हमने खातों के प्रकार बताए हैं। खाते यानी अकाउंट्स कितने प्रकार के होते हैं ये हमने आपको मैन्युअल अकाउंटिंग की प्रोसेस में समझाया था। इससे ये लाभ होगा कि ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते समय यदि आप कंफ्यूज हो रहे हों कि कौन सा खाता किस प्रकार का है, जैसे पर्सनल, रियल या नॉमिनल, तो ये जानने के लिए आप इस चार्ट की सहायता ले सकते हैं। खाते का प्रकार जानने के बाद आप आसानी से गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग, जिसके बारे में हमने आपको मैन्युअल अकाउंटिंग की प्रोसेस के अंतर्गत समझाया था, उसका उपयोग करके आप ये निर्णय कर पाएंगे कि ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते समय कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा खाता क्रेडिट होगा। इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं। मान लीजिए व्यापार का स्वामी 10,000 रुपए नकद पूंजी लाया। अब सबसे पहला सवाल है कि हमें यह देखना है कि इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं। ट्रांजैक्शन को ध्यान से देखें। यहां नकदी आई है तो ये हुआ एक खाता। अब दूसरा खाता देखते हैं, नकदी कौन लाया है? व्यापार का स्वामी नकदी लाया है। जैसा कि हमने आपको कैपिटल की परिभाषा में बताया था कि जब कोई व्यक्ति अपने व्यापार में कोई संपत्ति या माल या नकदी लाता है तो ये उसकी पूंजी कहलाती है। तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता। यानी इस ट्रांजैक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं, नकदी यानी कैश और पूंजी यानी कैपिटल। अब दूसरा सवाल है कि ये खाते किस प्रकार के हैं। अब यहां चार्ट में देखिए, नकदी का खाता रियल अकाउंट है और पूंजी का खाता पर्सनल अकाउंट। अब तीसरा सवाल है कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट। तो ये यहां पर हम गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के हिसाब से देखें तो पर्सनल अकाउंट के अंतर्गत पूंजी आई यानी प्राप्त हुई तो हमें देने वाला हुआ कैपिटल अकाउंट। और गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के आधार पर इसका नियम है देने वाले को क्रेडिट करो, मतलब कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा। अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो रियल अकाउंट के अंतर्गत कैश का है, उस पर भी गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के क्या नियम है ये देख लेते हैं। इसके अनुसार जो वस्तु व्यापार में आए उसे डेबिट करो। चूंकि कैश व्यापार में आया है इसलिए कैश अकाउंट डेबिट होगा। जब आप निर्णय कर चुके हों कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट, तो इसे कंफर्म करने का एक तरीका और भी है, वो भी हम आपको बता देते हैं। यहाँ हमने इंक्रीज और डिक्रीज के दो कॉलम्स और जोड़ दिए हैं।
इसकी सहायता से भी आप ये जान सकते हैं कि खाते के नेचर के हिसाब से संबंधित खाते के अमाउंट के इंक्रीज या डिक्रीज होने की स्थिति में उस खाते को डेबिट करेंगे या क्रेडिट करेंगे। हमने आपको समझाने के लिए जो उदाहरण बताया था उसमें व्यापार का स्वामी 10,000 रुपए नकद पूंजी लाया। इसमें हम देख रहे हैं कि हमारी बुक्स में पूंजी बढ़ेगी और नकदी आई है तो कैश भी बढ़ेगा। चलिए इंक्रीज या डिक्रीज कॉलम्स की सहायता से इसे समझ लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि कैपिटल अकाउंट लायबिलिटीज के अंदर आता है और यदि कैपिटल I है मतलब इंक्रीज हुई तो यहाँ कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा। अब कैश को भी समझ लेते हैं। कैश अकाउंट एसेट्स के अंतर्गत आता है और कैश भी इंक्रीज हुआ है तो यहाँ कैश अकाउंट डेबिट होगा। इस तरह से हमने कंफर्म किया कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा खाता क्रेडिट होगा। चलिए अब हम अपने इस चार्ट को Tally के नजरिए से देखते हैं। Tally ने अकाउंट्स के नेचर के आधार पर इसे 28 ग्रुप्स में बांटा है, जिसमें 15 प्राइमरी यानी मुख्य ग्रुप्स हैं और 13 सब ग्रुप्स हैं। इन 15 प्राइमरी ग्रुप्स में से 9 ग्रुप्स बैलेंस शीट से संबंधित हैं तथा 6 groups profit and loss account से संबंधित हैं। प्राय सभी की जरूरत के लेजर्स इन ग्रुप या सब ग्रुप के अंतर्गत बन जाते हैं। फिर भी यदि आप चाहें तो अपनी जरूरत के अनुसार नए ग्रुप या सब ग्रुप बना सकते हैं और बने हुए ग्रुप या सब ग्रुप में परिवर्तन कर सकते हैं। अब सवाल उठता है कि लिस्ट ऑफ अकाउंट्स की सहायता से Tally में लेजर कैसे बनाए जाते हैं, तो ये हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। लिस्ट ऑफ अकाउंट्स का PDF हमने इस वीडियो के नीचे भी दिया है, आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर लें।